उत्तर प्रदेश में डीएलएड की सेमेस्टर परीक्षाएँ, जैसा कि आपको ज्ञात होगा, प्रथम सेमेस्टर की समाप्त हो चुकी हैं और तृतीय सेमेस्टर की परीक्षा 12 तारीख से प्रारंभ हो रही है। इसी के बीच कुछ एग्जामिनेशन सेंटर पर पेपर पहले ही लीक होने जैसे मामले प्रकाश में आए हैं और कई अभ्यर्थी पकड़ में आए हैं जिनको पहले से आंसर पता था और वो एडमिट कार्ड के पीछे आंसर लिख करके आए थे या फिर जो बहुविकल्पीय प्रश्न आते हैं उनके कोड के फॉर्म में अपने हाथ पर आंसर लिख करके आए थे। कई सेंटर्स पर इस प्रकार की अभ्यर्थी पकड़ में आए हैं और उनके खिलाफ एफआईआर भी दर्ज हुआ है। वहीं पर प्रयागराज में जो उत्तर प्रदेश सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी श्री अनिल चतुर्वेदी जी हैं, उनके द्वारा भी जाँच में दो अभ्यर्थियों को पकड़ा गया है। इसके बाद से पेपर लीक जैसी संभावनाओं को ध्यान में रखते हुए इसकी जाँच शुरू हो गई है कि क्या वाकई में पेपर लीक में कौन-कौन और कितने स्तर तक यहाँ पर संलिप्त है। इस वीडियो के साथ अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा अगर आप भी डीएलएड प्रथम और तृतीय सेमेस्टर की परीक्षा से जुड़े हुए हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। आप अपने स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख पा रहे होंगे, मैनपुरी से जो प्राचार्य के द्वारा दो अभ्यर्थियों को पकड़ा गया था और उसके बाद से एफआईआर दर्ज हुई और पुलिस ने उनको गिरफ्तार कर लिया था। उनके संदर्भ में सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय को इसकी सूचना दी गई और उनके द्वारा आख्या मांगा गया है इसके संबंध में, ताकि ये जाँच हो सके कि कितने लेवल तक ये पेपर लीक हुआ या फिर पहले से अभ्यर्थियों को इसके बारे में पता थी। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने पेपर लीक मामले की मांगी आख्या। डीएलएड प्रथम सेमेस्टर का पेपर लीक होने की जानकारी पर सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने आख्या मांगी है। डायट प्राचार्य को पूरे मामले की रिपोर्ट तत्काल भेजने के आदेश दिए गए हैं। शुक्रवार को परीक्षा से पहले एक केंद्र पर सॉल्व कॉपी के साथ प्रयागराज का छात्र पकड़ा गया था। छात्र के विरुद्ध प्राचार्य ने एफआईआर भी दर्ज कराई थी। शुक्रवार को श्री चित्रगुप्त इंटर कॉलेज में पेपर होने से पहले सॉल्व कॉपी के साथ छात्र के पकड़े जाने से पेपर लीक होने की आशंका प्रबल हो गई है। मामले की जानकारी डायट प्राचार्य मनमोहन शर्मा ने सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी को दी थी। शनिवार को सचिव की ओर से डायट प्राचार्य से तत्काल पूरे प्रकरण की रिपोर्ट उपलब्ध कराने के आदेश दिए गए हैं। उन्होंने समय के साथ पूरी रिपोर्ट देने के लिए कहा है। दरअसल इसलिए भी अधिकारी गंभीर हैं कि अगर पेपर लीक हुआ है तो ये जानना बेहद जरूरी है कि आखिर ये लीक कहाँ से हुआ है। वहीं पर प्रयागराज के एक एग्जामिनेशन सेंटर पर पीएनपी के जो सचिव हैं वो औचक निरीक्षक करने पहुँचे थे और वहाँ पर भी उन्होंने दो कैंडिडेट को पकड़ा जिन्होंने हाथ पर पहले से जो बहुविकल्पीय प्रश्न होते हैं उसके उत्तर को लिखा हुआ था। आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, हथेली पर उत्तर लिख कर के लाए डीएलएड के दो परीक्षार्थी। पीएनपी के सचिव ने छात्र और छात्रा को नकल करते पकड़ा। यहाँ पर देख सकते हैं, डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन के प्रशिक्षण सत्र 2023 के प्रथम सेमेस्टर की परीक्षा में शनिवार को दो परीक्षार्थी हाथ में उत्तर लिख करके लाए थे।
ये दोनों जमुना क्रिश्चियन इंटर कॉलेज केंद्र में पकड़े गए। दोनों को निष्कासित कर दिया गया और इसके खिलाफ आर्या कन्या इंटर कॉलेज के एक कक्ष में पर्ची पाई गई। डीएलएड प्रथम सेमेस्टर की परीक्षा बृहस्पतिवार से शुरू हुई है। शनिवार को तीन पालियों में परीक्षा कराई गई। कंप्यूटर की परीक्षा के दौरान परीक्षा नियामक प्राधिकारी के सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी और डाइट प्राचार्य राजेंद्र प्रताप ने दो केंद्रों का औचक निरीक्षण किया। वह जमुना क्रिश्चियन इंटर कॉलेज पहुँचे तो एक छात्र और एक छात्रा अपने हथेली पर उत्तर लिख करके लाए थे और नकल कर रहे थे। वह वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के उत्तर हथेली पर लिखे थे। दोनों को निष्कासित कर दिया गया। इसके बाद वह आर्य कन्या इंटर कॉलेज पहुँचे। वहाँ पर भी वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के उत्तर की पर्ची एक कमरे में मिली। यह परीक्षा प्रदेश भर में पाँच केंद्रों पर हो रही है। तृतीय सेमेस्टर की परीक्षा 12 अगस्त से शुरू होगी और तीन दिन तक चलेगी। इसमें तीन लाख बाईस हज़ार आठ सौ इक्यावन टोटल परीक्षार्थी सम्मिलित हो रहे हैं। तो यहाँ पर निश्चित तौर पर ये सवालों के घेरे में है कि जो बहुविकल्पीय प्रश्न आते हैं 50 नंबर वाले पेपर में पाँच और माफ़ कीजिएगा 25 नंबर वाले पेपर में पाँच बहुविकल्पीय और 50 नंबर पेपर वाले में 15 बहुविकल्पीय आते हैं। तो इसके संदर्भ में पहले से हथेली पर लिख करके आंसर की लिख करके बच्चे ला रहे हैं, उसका विकल्प लिख करके ला रहे हैं। इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं पेपर लीक जरूर हो रहा है और इन सभी चीज़ों को लेकर के सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी गंभीर है और इसके लिए आख्या मांगी गई है। बहुत बार देखा गया है कि एग्जामिनेशन सेंटर से ही पेपर के स्कैन कॉपी को निकाल करके और व्हाट्सएप ग्रुप में भेज दिया जाता है। होता यह है कि जब पेपर खुलता है और एग्जामिनेशन सेंटर पर उसको डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, तो उससे पहले 10-15 मिनट आधे घंटे पहले ही उसका एक तरीके से क्लिक करके और ग्रुप्स में सेंड कर दिया जाता है। मतलब कि कई बार देखा गया है कि जो एग्जामिनेशन सेंटर्स होते हैं वहाँ के टीचर्स ही इसमें मिले होते हैं। इन सभी चीज़ों की जांच करने के लिए ही सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय के द्वारा अगर आपको ज्ञात हो तो आख्या मांगा गया ताकि ये पता चल पाए कि क्या वाकई में उस विद्यालय के जो भी इन्विजिलेटर हैं कहीं उनकी संलिप्तता तो नहीं है। साथ ही साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं जो तृतीय सेमेस्टर की परीक्षा होना प्रस्तावित है बारह अगस्त से, उनमें इस प्रकार की कोई घटना ना हो, इस वजह से सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय द्वारा कड़े कदम उठाए गए हैं। आप देख पा रहे होंगे अगर आपकी परीक्षा 10 बजे से शुरू हो रही है तो 20 मिनट पहले तक ही आपको एंट्री मिलेगी। मतलब कि नौ बज के चालीस मिनट पर आपका मेन गेट बंद हो जाएगा और उसके बाद आपको एंट्री नहीं दी जाएगी। क्योंकि इस प्रकार के जो लास्ट में पेपर आउट होने जैसे मामले आते हैं वो 10 मिनट 15 मिनट पहले आते हैं और कैंडिडेट 10 मिनट 15 मिनट हो सकता है कई बार 5 मिनट लेट पहुंचते हैं ताकि वो इस प्रकार की चीज़ों में बहुविकल्पीय प्रश्नों को देख ले या फिर इस प्रकार के कुछ प्रश्न उनको पता चल जाए। इसी को गंभीरता से लेते हुए आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, सचिव नियामक प्राधिकारी कार्यालय द्वारा ये पत्र लिखा गया है कि 12 अगस्त से प्रस्तावित परीक्षा हेतु आवश्यक दिशा निर्देश, ये तृतीय सेमेस्टर की परीक्षा के संदर्भ में है। यहाँ पर यह कहा गया है, देखिए बिंदु संख्या पंद्रह में निर्देश दिए गए हैं कि परीक्षा प्रात प्रातः 10 बजे से प्रारंभ होगी, अतः परीक्षा आरंभ होने से 20 मिनट पूर्व यानी 9:40 तक सभी परीक्षार्थी केंद्र पर अवश्य पहुँच जाएँ और अपना निर्धारण निर्धारित स्थान ग्रहण कर लें। अधोहस्ताक्षरित के संज्ञान में लाया गया है कि कतिपय परीक्षा केंद्रों पर उक्त निर्देशों का अनुपालन सुनिश्चित नहीं किया जा रहा है। उक्त के क्रम में आपको पुनः निर्देशित किया जाता है कि डीएलएड तृतीय सेमेस्टर की परीक्षा 12 अगस्त से प्रस्तावित है। निर्धारित समय से 20 मिनट पूर्व परीक्षार्थियों को केंद्र पर प्रवेश कराए जाने के पश्चात परीक्षा केंद्र का गेट बंद करा दिया जाए। इसके उपरांत ही प्रश्न पत्रों के पैकेट खोले जाएँ। यदि उक्त निर्धारित समय के पश्चात कोई परीक्षार्थी परीक्षा केंद्र पर उपस्थित होता है तो उसे परीक्षा में सम्मिलित होने की अनुमति नहीं होगी। उक्त निर्देशों का कड़ाई से अनुपालन सुनिश्चित कराते हुए डीएलएड तृतीय सेमेस्टर की परीक्षा 12 अगस्त से प्रस्तावित परीक्षा को शुचितापूर्ण एवं नकल विहीन संपादित कराए जाने हेतु प्रभावी कार्यवाही अपने स्तर से संपादित करना सुनिश्चित करें। उक्त निर्देशों का अनुपालन न किए जाने पर उक्त स्थितियों का संपूर्ण दायित्व संबंधित केंद्र व्यवस्थापक डायट और जिला विद्यालय निरीक्षक द्वारा नामित पर्यवेक्षक एवं जनपद के प्राचार्य डायट का होगा। तो यहाँ पर कड़े कदम तो उठाए जा रहे हैं, लेकिन निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं एग्जामिनेशन सेंटर्स पर इस प्रकार के मामले प्रकाश में आ रहे हैं कि बहुविकल्पीय जो प्रश्न है वो पहले से लीक हो रहे हैं। इन्हीं सब की जाँच को लेकर के अब आयोग गंभीर है। वहीं पर कई बार देखा गया है कि कॉलेज स्तर पर भी जैसे डीएलएड की जो संस्थानें होती हैं उनके द्वारा भी कई बार संलिप्तता पाई जाती है और जो कैंडिडेट हैं उनकी फ़ोटो अपलोड करते समय किसी दूसरे की फ़ोटो अपलोड कर दी जाती है और दूसरे को परीक्षा केंद्र पर बैठाया जाता है। इन सब की संलिप्तता को ध्यान में रखते हुए सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय द्वारा भी बड़े कदम उठाए गए हैं। आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, प्रवेश पत्र पर डीएलएड संस्थान से अब नहीं लगेगी फोटो। क्या है पूरा मामला, एक बार देख लेते हैं। ऑनलाइन भरे फॉर्म के साथ परीक्षार्थी की अपलोड फोटो होगा उपयोग। यहाँ पर देख सकते हैं, डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन परीक्षा में प्रवेश पत्र पर दूसरे की फोटो लगा करके सॉल्वर या दूसरा परीक्षार्थी बैठाना अब आसान नहीं होगा। उत्तर प्रदेश परीक्षा नियामक प्राधिकारी सचिव ने प्रवेश पत्र पर डीएलएड संस्थान द्वारा फोटो लगाने की व्यवस्था को समाप्त कर दिया है। अब परीक्षार्थी द्वारा ऑनलाइन आवेदन में भरे गए विवरण और अपलोड फोटो का राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र से लेकर पीएनपी ने परीक्षा एजेंसी को भेजने की व्यवस्था की है। ऐसे में अब परीक्षा एजेंसी की ओर से डीएलएड संस्थानों को भेजे प्रवेश पत्र पर फोटो लगी रहेगी, जिसमें प्रवेश पत्र पर फोटो बदलकर फर्जी परीक्षार्थी बैठाने की कोशिशों को देखते हुए यह बदलाव किया गया है। इसके अलावा परीक्षा फॉर्म में भरने में भी कुछ परिवर्तन किया गया है। फॉर्म में परिवर्त परीक्षार्थी सिर्फ उर्दू और संस्कृत में से कोई एक विकल्प स्वयं भर सकेंगे। इसके अलावा अन्य विषय सभी को पढ़ने होंगे, इसलिए वह फॉर्म में पहले से ही भरे हुए मिलेंगे। इससे गलतियाँ होने की गुंजाइश भी कम हो जाएगी। इसके अतिरिक्त वर्ष 2024 की सेमेस्टर परीक्षा के लिए प्रवेश पत्र पर फोटो परीक्षा एजेंसी से ही लगाकर दी गई है। इससे सबसे बड़ा झटका विशेषकर उन निजी डीएलएड संस्थानों को लगा है जो किसी दूसरे को परीक्षा में बैठाने के लिए उसकी फोटो लगा देते थे। पूर्व की परीक्षा में ऐसे कुछ मामले पकड़े गए थे, जिसके चलते यह बदलाव किया गया है। पीएनपी सचिव ने बताया कि फर्जी परीक्षार्थी बैठाने की कोशिश पर लगाम लगाने से मेधावी छात्र छात्राओं को उनकी मेहनत का फल अच्छे अंक मिलने से मिलेगा। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।